हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ सुधा। आज हम बनाएंगे मशरूम चिली। वैसे तो आपने बहुत सारी चिली बनाई होंगी, एक बार इस मशरूम चिली की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो अगर रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। मशरूम चिली बनाने के लिए हम यहाँ पे मशरूम ले लिए, जिन्हें कि हम बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिए हैं और उन्हें इस तरह से टुकड़ों में हम कट कर लिए हैं। इन्हें हमें पहले बॉईल कर लेना है। इसके लिए हम यहाँ पे गर्म पानी रख दिए हैं और पानी में हमें इस मशरूम को डाल देना है। साथ ही हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालकर हमें इसे कुछ मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। तो एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसे कुछ मिनट के लिए बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छी तरह से उबाल आना शुरू हो गया है। मशरूम जो है ये बॉईल हो चुका है, इन्हें हम निकाल लेंगे। इसके बाद से हमें यहाँ पे एक बोल ले लेना है। इस बोल में हमें दो चम्मच मैदा डाल देना है और यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल देंगे, या फिर आप एरारोट, आपको जो भी पसंद हो आप इसमें डाल लें। इसके बाद से हमें इसके अंदर थोड़ी सा गोल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और यहाँ पे हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। इसके बाद हम इसके अंदर अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक ज़्यादा ना डालें, जैसे नॉर्मल पकौड़े वगैरह तलते हैं वैसे आप नमक डाल दें इसमें। इसके बाद इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हमें इसका एक बहुत ही थिक बैटर रेडी कर लेना है। ध्यान रहे कि बैटर जो हो वो ज़्यादा पतला ना हो। तो यहाँ पे हम बहुत ही ज़्यादा थिक बैटर ये देखिए रेडी कर लिए हैं। इसके बाद हमने जो मशरूम को बॉईल करके रखे थे उन बॉईल किए मशरूम को हमें इस बैटर में डाल देना है और इसे अच्छी तरह से पूरा मिक्स कर लेंगे। जैसे हम पकौड़े वगैरह तलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिए हैं। इसकी कोटिंग बहुत अच्छी होगी। इसके बाद से हम यहाँ पे कढ़ाई रख दिए हैं। कढ़ाई में हमने तेल डाल दिए हैं। तेल जो है हमारा गर्म है। इस गर्म गर्म तेल में हमारा जितना भी मशरूम है उसे हम डाल देंगे। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं और इन्हें हम गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इन्हें पहले हम अच्छी तरह से तल लेंगे। तो इसकी जो इस तरह से अगर आप बैटर रेडी करके डालेंगे तो इसकी जो कोटिंग होगी वो बिल्कुल भी खुलेगी नहीं। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं और इसे थोड़ा वेट कर लेते हैं। फिर इसे हम दूसरी साइड से भी पलट लेंगे और अभी भी इसका कलर थोड़ा और चेंज होगा तो थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं। तो ये हमारा जो मशरूम के पकौड़े हैं ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो चुके हैं। इसका कलर भी चेंज हो गया है, तो इन्हें हम निकाल लेंगे तल कर। ये देखिए इसके बाद हमें यहाँ पे एक पैन रख देना है। पैन में हमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालना है। हम यहाँ पे दो छोटे चम्मच कुकिंग ऑयल डाल दिए हैं।
इस तेल के गर्म होते ही हमें इसके अंदर डाल देना है अदरक, बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटी हुई लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पे आप लहसुन थोड़ी सी ज़्यादा लें, अदरक थोड़ा कम लें और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। इस तेल में हमें इन्हें डाल देना है और इसे हल्का सा पका लेना है। ध्यान रहे कि गैस का फ्लेम यहाँ पे लो हो, आप मीडियम या फिर लो फ्लेम पे कर सकते हैं। इसके बाद से हमें इसके अंदर बारीक कटा हुआ प्याज और यहाँ पे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देनी है। तो यहाँ पे हम इन दोनों को डाल देते हैं। इसके बाद हम गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई करके हमारा जो प्याज और शिमला मिर्च है ना, उन्हें हम पका लेंगे। आप इसे इस तरह से चलाते हुए पकाएं। ध्यान रहे कि प्याज और शिमला मिर्च ज़्यादा उसका कलर चेंज ना हो, बस हमें इसे हल्का सा ही भून लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च जो है ये बहुत ही अच्छी तरह से हल्का सा भुन चुका है। देख रहे हैं आप, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आप गैस के फ्लेम को पूरी तरह से लो कर दें। लो फ्लेम पे करने के बाद से आप इसके अंदर सोया सॉस डाल दें, इसमें थोड़ा सा विनीगर डाल दें, साथ ही में आप इसके अंदर रेड चिली सॉस डाल दें। आपके पास जो भी सॉस हो, रेड चिली या फिर ग्रीन चिली, आप कोई भी सॉस इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अंदर हमें डाल देना है टमाटो केचप। तो इसके अंदर हम टमाटर सॉस भी डाल देंगे। साथ ही में हम इसके अंदर डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और इसके अंदर थोड़ी सी नमक डाल दें। ध्यान रहे कि सॉसेस वगैरह में नमक होते हैं तो हम इसके अंदर नमक थोड़ा सा ही डालेंगे। इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस जो हमारा सॉस की जो मसाले हैं इन्हें हम अच्छी तरह से पका लेंगे। तो इन्हें इस तरह से मिक्स करते हुए गैस के फ्लेम को आप मीडियम टू हाई करके इन मसालों को पका लें। जैसे ही मसाले पक जाएंगे, इस जिस बोल में हमने पकौड़े तल के रेडी किए थे उसमें देखिए थोड़ा सा यहाँ बैटर जो है बच गया है, तो इसके अंदर हम थोड़ा सा और कॉर्नफ्लावर ले लेंगे और इसके अंदर पानी डाल के इसे अच्छी तरह से घोल कर और इसमें हम डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे सॉस है वो बहुत ही अच्छी, इसकी जो ग्रेवी होगी बहुत ही थिक हो जाएगी। ये देखिए ग्रेवी जो है बहुत ही ज़्यादा थिक हो गई है। तो इसके अंदर हम नॉर्मल पानी का इस्तेमाल कर लेंगे थोड़ी सी और ग्रेवी के लिए। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा और पानी ऐड कर देते हैं। तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर लें और ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कितना अच्छा से बहुत ही ज़्यादा थिक यहाँ पे इसकी ग्रेवी रेडी हुई है। इसके बाद से इसमें जैसे ही उबाल आना शुरू हो जाएगा, ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से सॉस हमारा सॉस की ग्रेवी बन के रेडी है। इसके अंदर हमें हमारे जो मशरूम के पकौड़े हैं उन्हें डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद से थोड़े टाइम के लिए हम इन्हें इसी तरह से पकने देंगे। तो यहाँ पे आप गैस के फ्लेम को मीडियम कर लें और इसमें डालकर इसे मिक्स करके थोड़े टाइम के लिए बस पकने दें। उसके बाद से आप इसे फिर से एक बार और मिक्स कर लें। इसके बाद हमें भी गैस को बंद कर देना है और ये यहाँ पे हमारी गर्मा गर्म मशरूम चिली बनके तैयार है। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.